Hello friends, welcome to my channel Shiwani's foods. आज हम बनाने वाले हैं राजमा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन दबाएँ मेरे अगले वीडियो के अपडेट के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। राजमा बनाने के लिए सबसे पहले मैं लूँगी राजमा। ये मैं रात भर भिगो के रखी थी। इसे आपको सात से आठ घंटा भिगो के रखना होगा तो ये अच्छे से फूल जाएगा। और मैं इसे अच्छे से धो भी दी हूँ। अब मैं इसे कुकर में डालूँगी। मैं इसे पूरे रात तक भिगो के रखी थी और इसे मिनिमम आपको सात घंटा तो फुलाना ही पड़ेगा। तो मैं इसे पूरा कुकर में डाल दी हूँ और उसमें अब मैं पानी डालूँगी। पानी हमें ज़्यादा डालना है, तो जितना हम राजमा डालेंगे उससे हम दो मतलब एक हाथ हम उससे ज़्यादा पानी डालेंगे, मतलब हमें चार कप लगभग पानी डालना है। और इसमें मैं नमक डाल दूँगी। मैं इसमें गरम मसाला कुछ भी खड़ा नहीं डाल रही हूँ, आप चाहे तो आप कुछ खड़ा गरम मसाला भी डाल सकते हैं। अब मैं एक कुकर को लगा के इसमें इसे गैस पे चढ़ाऊँगी। तो मैं इसे गैस पे चढ़ा दी हूँ। मैं गैस ऑन कर दे रही हूँ। गैस मेरा ऑन हो गया। तो इसे मैं अब आठ से नौ सीटी लगाऊँगी। आठ से नौ सीटी में ये पूरा अच्छे से गल जाएगा। तो तब तक मैं प्याज काट लेती हूँ। इसे मुझे मिक्सी में पीसना है, तो मैं छोटे छोटे टुकड़ों में पहले काट लेती हूँ, तब इसे मिक्सी में मैं डालूँगी। मैं एक बड़ा प्याज ली हूँ और एक टमाटर। तो मैं ज़्यादा मसालेदार नहीं बना रही हूँ, तो आप इतना काफ़ी है, और चाहे तो एक और प्याज ले सकते हैं। तो मैं इसे मिक्सी में डाल रही हूँ, क्यों मैं इसे अभी पूरा मिला मिलाऊँगी, इसे इसका मिक्सचर बना दूँगी मैं। और इसमें मैं एक हरा मिर्च डाल दे रही हूँ। अब मैं इसे मिक्सी को अच्छे से मिला दूँगी। इसका एक मैं पेस्ट बना रही हूँ। चाहे तो आप अलग-अलग टमाटर और प्याज का पेस्ट बना सकते हैं, मैं एक ही साथ ये बनाई हूँ। देखिए बन के तैयार है टमाटर, मिर्च और प्याज का पेस्ट। और मैं अलग से Ginger garlic paste ली हूँ। तो अब मसाले में मैं धनिया पाउडर ली हूँ, गरम मसाला, Sabji Masala और लाल मिर्च। ये कश्मीरी लाल, लाल मिर्च है, क्योंकि मैं हरा मिर्च डाल रही हूँ तो हरी मिर्च से ऐसे ही थोड़ा तीखा होता है, तो मैं कलर के लिए डाली हूँ। तो सबसे पहले मैं पैन लूँगी।
पैन में मैं पहले तेल डाल दी हूँ। देखिए मेरा तेल गर्म होने लगा है तो मैं वो पेस्ट को मैं डालूँगी जिसे मैं बनाई थी और इसे मुझे पकाना है अच्छे से। पकने में ये लगभग पाँच मिनट लगेगा क्योंकि इसे हमें अच्छे से पकाना है, क्योंकि प्याज पकने में टाइम लगता है तो इसीलिए हमें अच्छे से पकाना है कि प्याज कच्चा ना रह जाए, क्योंकि पेस्ट में पता नहीं चलता है, प्याज कभी-कभी कच्चा रह जाता है। तो मैं इसे कवर करके थोड़ी देर पका देती हूँ। देखिए प्याज हमारा पक चुका है। देखिए कलर भी थोड़ा बदल गया है। तो मैं इसमें Ginger garlic paste डाल दे रही हूँ। अब इसे थोड़ी देर में मिलाऊंगी। अब इसमें मैं मसाला डालती हूँ। मसाला मैं जो ली थी सब डाल दे रही हूँ। सिर्फ मैं इसमें गरम मसाला नहीं डालूंगी, गरम मसाला मैं बाद में डालूंगी। देखिए मैं गरम मसाला बाद में डालूंगी। अब मसाले को एक बार अच्छे से मिला लेना है और उसे हमें थोड़ी देर तक भूनना है कि मसाला भी अच्छे से पक जाए सब में। देखिए मसाला भी पक रहा है। तो मैं जो राजमा फुलाई थी, सीटी लगाई थी, मैं उसे पूरा डाल दे रही हूँ। मैं पानी के साथ ही डाल दी हूँ। पानी के साथ डालिएगा तो राजमा का स्वाद ही एक अलग आएगा। तो आप पानी को अलग ना करके एक ही साथ पानी को आप पैन में डाल दें। पानी को अलग करने का आपको ज़रूरत नहीं है। तो ये काफ़ी अच्छा एक आएगा स्वाद। तो इसे मैं मिला रही हूँ। आप चाहे तो इसमें थोड़ा और पानी डाल सकते हैं अगर आप इसे चावल के साथ खाना चाहते हैं तो। तो मैं थोड़ा कवर कर दे रही हूँ कि राजमा थोड़ा अच्छे से सब आपस में मिक्स हो, अच्छे से पक जाए। देखिए राजमा एकदम बन गया है। तो मैं इसमें गरम मसाला डाल दे रही हूँ जो मैं बाद में बोली थी डालूँगी, और इसमें अच्छे से मिला दे रही हूँ। पानी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अगर आपको चावल खाना है तो इसमें पानी ज़्यादा रख सकते हैं, अगर रोटी के साथ खाना है तो इसका पानी आप थोड़ा सुखा सकते हैं, तो इसका ग्रेवी थोड़ा सूख जाएगा। तो मेरा राजमा तो बन के तैयार है। तो मैं इसे अब बाउल में निकालती हूँ। राजमा एक बहुत ही स्वादिष्ट डिश है। आप इसे ठंड के टाइम पे या कहीं कभी भी आप इसे खा सकते हैं। आप इसे चावल, रोटी या किसी की चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो मेरी रेसिपी बन के तैयार है। तो बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी करना बिल्कुल ना भूलें। तो अगले वीडियो के लिए इंतज़ार करें।